सो हेलो फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम भारतीय कृषि से रिलेटेड कुछ प्रमुख फैक्ट्स और नोट्स देखेंगे। ठीक है, तो ये भारतीय कृषि से रिलेटेड कुछ नोट्स हैं, देखिए आप इन्हें। तो सबसे पहले हम देखते हैं रबी फसल जो है उसमें कौन-कौन सी फसलें आती हैं। तो है गेहूँ, जौ, चना, मटर, मसूर, आलू, ठीक है, और सरसों। तो ये जो चीज़ें हैं ये रबी फसल में आती हैं। खरीफ फसलों में क्या-क्या आता है आपका? धान, ज्वार, बाजरा, जूट, मूंगफली, सोयाबीन, कपास, ये खरीफ फसलों में आता है। फिर उसके बाद जायद फसलों में क्या-क्या आता है? लकड़ी, खीरा, भिंडी, खरबूज और तरबूज। ठीक है, उसके बाद देखते हैं नौरिन टेन। ये नौरिन टेन है गेहूं की बौनेपन की प्रजाति है। कल्याण सोना भी जो है ये, ये गेहूं की प्रजाति है। उसके बाद हम देखते हैं ओपेक टू जो है ये मक्का की प्रजाति है। ओपेक टू जो है ये मक्का की प्रजाति है। और डीजे जन चावल से रिलेटेड है। मैक्रोनी गेहूं जो है वो सूखा प्रभावित क्षेत्रों हेतु है। ये जो मैक्रोनी गेहूं बनाया गया है ये सूखा प्रभावित क्षेत्रों के लिए है। रस्ट गेहूं का रोग है। ट्रिटिकल किसे कहते हैं? ट्रिटिकेल गेहूं प्लस राई का जो होता है मिक्सचर, ट्रिटिकेल कहते हैं। फिर जाड़े की तो ये अरमन है, हम्म, ओसो बोरा ये चावल की किस्में हैं। ठीक है, फिर पूसा और सुगंधा ये चावल की किस्में हैं। बरानी, दीप, लालमती ये धान की प्रजातियां हैं। नील हरित चावल का प्रयोग कहाँ होता है? धान के लिए होता है। गोल्डन राइस में बीटा कैरोटीन पाया जाता है। चावल स्रोत है कार्बोहाइड्रेट का। चावल किसका स्रोत है? कार्बोहाइड्रेट का। एमाइलोज, एमाइलोप्टिन चावल में, एमाइलोपेक्टिन चावल में पाया जाता है। सोना, मसूरी, लक्ष्मी भोग, हसन सराई, हंसराज, हमने हरमलेंजा ये चावल की किस्में हैं। भारत में मक्के की खेती पूरे वर्ष होती है। ठीक है, भुट्टा जैसे कहते हैं। सी फोर पौधा मक्का एवं चने का एक एवं गन्ने का जो है मिक्सचर है। मक्का का सर्वाधिक उत्पाद उत्पादक राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश है और कर्नाटक है। मक्के का प्रयोग जैव ईंधन के रूप में होता है। सर्वाधिक उत्पादक कौन है? कर्नाटक है, राजस्थान है। नकदी फसलें कौन कौन सी हैं? गन्ना, कपास, जूट, तंबाकू। इनको तुरंत मतलब काट के आप सरकार से या कहीं जहां भी बेचेंगे उससे पैसा ले सकते हैं। तो ये नकदी फसलें हो गई।
कपास में सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? गुजरात में होता है, महाराष्ट्र में होता है, आंध्र प्रदेश में होता है। ये आप फैक्ट याद कर सकते हैं। कपास का उत्पादन कहाँ पे होता है सर्वाधिक? जहाँ पे काली मिट्टी होती है, तो वो है गुजरात में, महाराष्ट्र में और आंध्र प्रदेश में। फिर कपास की प्रजातियाँ देख सकते हैं हम यहाँ पे, देसी श्यामली है, सुजाता है, सुविन है, विकास है, लोहित है, है ना, यूपी के अकेला अकोला है, ठीक है। उसके बाद सिंचित क्षेत्रों की प्रतिशतता देखते हैं। विभिन्न फसलों होते तो चौरानवे प्रतिशत गेंद गन्ना में लगता है, सबसे सर्वाधिक इसमें सिंचित क्षेत्र है। बानवे प्रतिशत गन्ना में लगता है, गेहूँ में लगता है। सबसे ज्यादा आपका किसमें लगता है? गन्ना में पानी। फिर गेहूँ में लगता है, फिर चावल में अट्ठावन प्रतिशत लगता है और पच्चीस प्रतिशत तिलहन में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसे याद याद रखिएगा, सिंचित क्षेत्र की प्रतिशतता। अच्छा, गन्ना उत्पादन में कौन प्रथम है? गन्ना उत्पादन में हमारा यूपी प्रथम है और चीनी उत्पादन में यूपी प्रथम है, ठीक है, ठीक है। फिर उसके बाद देखते हैं हम, प्रथम चीनी मिल जो है वो 1903 में देवरिया जिले के प्रतापपुर में स्थापित हुई थी। तो उत्तर प्रदेश में प्रथम चीनी मिल कहाँ पे हुई थी? देवरिया जिले के प्रताप नगर में, ठीक है। शंकर नगर तेलंगाना, तेलंगाना में है, शंकर नगर तेलंगाना में है। गन्ना प्रजनन संस्थान कोयम्बटूर में है। सरसों की प्रमुख प्रजातियाँ कौन सी हैं? पूसा गोल्ड है, पूसा जय किसान है, वरुणा है, जी एम थ्री है, पूसा करिश्मा है, पूसा बारानी है। सरसों उत्पादक राज्य कौन कौन से हैं? राजस्थान है, एमपी है, ठीक है। मूंगफली उत्पत्ति स्थल कहाँ है? ब्राजील। मूंगफली की उत्पत्ति स्थल कहाँ जात मानी जाती है? ब्राजील में, ठीक है। इसमें तेल जो है इक्यासी परसेंट होता है, विटामिन ए, बी और बी टू होते हैं। फिर पैकिंग किसे कहते हैं? मूंगफलों की, मूंगफली की एक प्रक्रिया है पैकिंग। मूंगफली के लिए 50 से 80 सेंटीमीटर पानी की आवश्यकता होती है, ठीक है। और यह असिंचित क्षेत्रों की फसल है, जहां पर सिंचाई ना हो वहां भी चल पाएगी। मूंगफली की प्रजाति कौन है? चिन्ना चौसठ है, चंद्रा है, कौशल है, के सिक्स है, टैग ट्वेंटी फोर है, धीरज एक सौ एक है, जी एस बीस है। लीफ स्पॉट मूंगफली की बीमारी है। कहाँ कहाँ ये पैदावार होती है इसकी मूंगफली की? गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु मूंगफली उत्पादक राज्य है, ठीक है। अब सोयाबीन का उत्पादक देखते हैं तो ये एमपी सबसे ज्यादा सोयाबीन उत्पादन होता है एमपी में, मध्य प्रदेश में हमारे, ठीक है। तंबाकू कहाँ पे होता है? आंध्र प्रदेश और गुजरात में होता है। कर्नाटक में शहतूत रेशम का उत्पादन है और असम में मूंगा रेशम का। तो ये रेशम से इंपॉर्टेंट आ जाते हैं।
कि कर्नाटक में जो है हमारा शहतूत रेशम है और असम में मूँगा रेशम है और रेशम उत्पादक राज्य कर्नाटक और असम है। तो इस तरीके से कोई फैक्ट आपका बन सकता है। कुछ दालों के उत्पादन में अग्रणी राज्य हैं, कुल दालों के उत्पादन में अग्रणी राज्य हैं हमारा मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है, राजस्थान है। तो सबसे पहला सेंटर वाला, फिर महाराष्ट्र और राजस्थान, ठीक है, एमपी, महाराष्ट्र और राजस्थान, एमएमआर। 2016 अंतरराष्ट्रीय दलहन वर्ष मनाया गया था। अरहर की किस्में कौन कौन सी हमारी? बहार, मालवीय चमत्कार, पारस, उकटा रोग किसे कहेंगे? दलहनी फ़सलों में लगता है उकटा रोग, अरहर में लगता है खासतौर से। मटर की प्रजाति क्या है? रचना, शिखा, मालवीय मटर। और अपर्णा मटर की पत्ती विहीन प्रजाति है। अपर्णा अगर पूछा जाए तो क्या बताएँगे आप? ये मटर की पत्ता विहीन प्रजाति है। बुकनी रोग मटर में लगता है। राजमा जो है नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नहीं करता है। काफी उत्पादक राज्य देख लेते हैं तो कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, ये तो हमें पता ही है। कर्नाटक इस साइड में, केरल, और यहाँ पे ये ये तमिलनाडु, ये कर्नाटक, ये केरल। ठीक है, जितने भी साउथ वाले साउथ मोस्ट राज्य हैं वो काफी के उत्पादक अच्छे हैं। फिर चाय उत्पादक राज्य कौन कौन से हैं? तो उसमें है असम, असम, पश्चिम बंगाल और गिनगोल चाय की प्रजातियाँ हैं। उसके बाद चाय निर्यातक देश देखते हैं तो केन्या, चीन, श्रीलंका, भारत। ये आप ये समय समय पर बदलते भी रहते हैं। कभी किसी साल में चीन का निर्यातक कोई ज़्यादा होता है तो इसको हम कंफर्म बाद में करेंगे। रबर उत्पादक कौन है सबसे अच्छा? केरल है। का, आलू, कालू है या आलू है? काजू उत्पादक राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा। महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा। नारियल उत्पादक तो आप देख लीजिए सबसे साउथ में तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, वही वाले हैं। तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक। नारियल कहाँ पे? जहाँ पे काफी का उत्पादन है वहीं पे नारियल ज्यादा उत्पादन है, ठीक है। आम की बीज रहित प्रजाति कौन सी है? आम की बीज रहित प्रजाति हमारी सिंधु है। आम्रपाली जो है वो दशहरी और नीलम का जो है क्रॉस है। आम्रपाली दशहरी और नीलम का क्रॉस है। अल्फांसो कौन सा है? महाराष्ट्र। <coughs> मसालों की उत्पादक राज्य कौन सी? आंध्र प्रदेश, गुजरात और राजस्थान। आंध्र प्रदेश, गुजरात और राजस्थान। आम की किचन फ़सल कौन सी है? आम्रपाली। आम की किचन फ़सल कौन सी है? आम्रपाली। हरित क्रांति शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग विलियम विलियम ग्रैंड द्वारा होता है। हरित क्रांति के जनक नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉग है। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? M S Swaminathan.
आम की किचन फ़सल कौन सी है? आम रूपाली। आम की किचन फ़सल कौन सी है? आम्रपाली। हरित क्रांति शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग विलियम ग्रांट द्वारा होता है। हरित क्रांति का जनक नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉग है। भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन है। अच्छा, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? M S Swaminathan. हरित क्रांति के जनक वर्ल्ड लेवल पे नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉग। हरित क्रांति शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग विलियम ग्रांट द्वारा। पीली क्रांति किससे संबंधित है? हमारी तिलहन से है। लाल क्रांति मांस और टमाटर से है। गुलाबी झींगा और प्याज से है। और नीली क्रांति हमारी मत्स्य है। अगला देखते हैं, भारत के कृषि परिस्थितिकी क्षेत्र कौन है? एग्रो इकोलॉजिकल जोन कितने हैं? बीस है। भारत की कृषि जलवायु क्षेत्र कितने हैं? एग्रो क्लाइमेटिक जोन पंद्रह है। ठीक है, भारत में कृषि जलवायु क्षेत्र कितने हैं? नौ है। उत्तर प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय कहाँ उन्नीस सौ साठ में स्थापित है। गन्ना को रेड रॉट है, रोग है उसका। धान खैरा रोग है, अरहर का उकटा रोग है, आलू का झुलसा रोग है। तो गन्ना में रेड रॉट लग जाता है, जो गन्ना होता है वहाँ पे रेड रेड करके रॉट उसकी जड़ में हो जाता है। और धान का खैरा रोग होता है, अरहर का उकटा, आलू का झुलसा, ये सारे रोग हैं। ठीक है, उसके बाद कॉफी बोर्ड कहाँ है? बेंगलुरु में। रबड़ कोड, रबर बोर्ड है कोट्टम में है, चाय बोर्ड है कोलकाता में, तंबाकू बोर्ड गुंटूर में। तो ये सारे बोर्ड हैं, इनके संस्थान हैं। ठीक है, इसके बाद राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन में शामिल कौन है? चावल, गेहूँ, दलहन और मोटे अनाज। मतलब राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा जो है हमारी फ़ूड सिक्योरिटी जो सिस्टम है, मिशन है, फ़ूड सिक्योरिटी मिशन, उसमें कौन है? चावल है, गेहूँ है, चावल से मतलब चावल हो गया अपना, रोटी हो गई, दलहन दाल हो गई, मोटे अनाज हो गए, तो अपना फ़ूड मिल जाता है गरीब लोगों को। यूपी में सर्वाधिक चना बुंदेलखंड में होता है। सहारनपुर संतरे व प्लाईवुड के लिए है। सहारनपुर में संतरे व प्लाईवुड के लिए है। यूपी में की अफीम फैक्ट्री कहाँ है? यूपी की अफीम फैक्ट्री गाजीपुर में। हमारा मित्र भी था, उसके पिताजी अफीम से लोगों का इलाज करते थे, वो गाजीपुर में है। ललित अमरूद की किस्म है, ललित जो है वो अमरूद की किस्म है। मालभोग, चीनी, अल्फाम, अधेसर, दूध सागर, ये केले की किस्म है। ये मालभोग और ये सब इसकी किसकी है? केले की किस्म है। कन्नौज जो है, कन्नौज में इत्र बनता है। क्या लिखा हुआ है? इत्र, वो समझना बड़ा मुश्किल है, इत्र। आलू निर्यातक जोन कौन सा है? आगरा है। आंवला आंवला जो है कहाँ से है? प्रतापगढ़, लीची, सहारनपुर व मेरठ। आंवला जो है प्रतापगढ़ में है और लीची है सहारनपुर और मेरठ में है, समझे?
यूपी में कृषि निर्यातक हैं लखनऊ और सहारनपुर और आगरा। यूपी में कृषि निर्यातक हैं लखनऊ, सहारनपुर और आगरा। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना आनंद गुजरात में हुई है। अंगोरा बकरी ऊन से संबंधित है, ऊन निकाली जाती है इसकी। बकरी की नस्ल कौन सी? जमुनापुरी, ये बकरी की नस्ल है। भारत में श्वेत क्रांति का जनक वर्गीस कुरियन, ये तो बहुत जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, वर्गीस कुरियन। राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान करनाल में है। करिश्मा क्लोन भैंस की जमी कटरी, करिश्मा क्या है? क्लोन भैंस से, इसको बाद में पढ़ते हैं। पशु चिकित्सा पॉलीक्लिनिक कहाँ कहाँ पे है? गोरखपुर, मुजफ्फरनगर और लखनऊ में है। अब इसके बाद कुछ हम प्रजातियाँ देख लेते हैं, कौन कौन सी प्रजाति किससे संबंधित है। तो ये देखिए यहाँ पे हम देख रहे हैं कि बहार अरहर की जो प्रजाति है वो कौन सी है? बहार है। अलसी की प्रजाति जो है वो नीलम है। उसके बाद मूंगफली चंद्रा है, मसूर की पंतैल है और सरसों की वर्णा है। ठीक है, प्रथम बौनी धान कौन सी है? जया है भारत में। ठीक है, उसके बाद शक्तिमान एक, शक्तिमान दो, ये सब मक्का की है। शक्तिमान एक, शक्तिमान दो, ये मक्का की प्रजातियाँ हैं। केंद्रीय खाद्य तकनीकी अनुसंधान मैसूर में है। कौशल जो है वो मूंगफली की किस्म है। ठीक है, अब कुछ अनुसंधान केंद्र देखते हैं। तो यूपी में आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है आपका? ये है मेरठ में। ठीक है, मेरठ में है आलू आलू अनुसंधान केंद्र रिसर्च सेंटर है। केंद्रीय मदा मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान करनाल में है। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान मनीला में है। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र जोधपुर में है। केंद्रीय कल्द फसल तिरुवनंतपुरम में है। यूपी में केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना झांसी में हो रही है। धान जीन बैंक कहाँ है? फिलीपींस में है। फसल और पुष्पक्रम गन्ना एरो में है। गेहूँ स्पाइक पाई जाती है, ट्रिटिकल स्पाइक है, पैनिकल है। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद लखनऊ में है उन्नीस सौ नवासी में। मक्का वर्ष भर बोई जाने वाली फसल है, सी फोर फसल। करनाल बंट जो है गेहूँ की बीमारी है, करनाल बंट। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा ये लेक्चर समाप्त होता है। अगले सीरीज में हम कुछ साफ सुथरे नोट्स के साथ आपको कृषि से रिलेटेड फैक्ट यहाँ पे जो गलत भी हुए हैं उनको सही करके बताएँगे। धन्यवाद।